हेलो एंड welcome, मैं हूं पराग छापेकर और आपके सामने लेकर आया हूं रिव्यू kabir khan डायरेक्टेड 83 का। kabir khan डायरेक्टेड ये फिल्म हम सभी को पता है भारतवासियों के लिए वो गौरव का क्षण रहा है जब kapil dev की कप्तानी में भारतीय क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप को जीता था। ये एक टीम, एक ऐसी टीम रही है जो अंडरडॉग थी। ऐसा कहा जाता था कि ये छोटी से छोटी टीम से भी हार जाएगी। हमारे यहाँ पे एक फॉर्मेलिटी होती थी वर्ल्ड कप में टीम भेजने की, बस इसके अलावा कुछ नहीं होता था। और ऐसी टीम जिसको दुनिया बिल्कुल ही गई बीती टीम या सबसे निचले दर्जे की टीम मानती थी, यहां तक कि हमारा क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड भी उसको उस तरह से नहीं सीरियसली लेता था, ऐसी टीम को इंटरनेशनल लेवल पर वर्ल्ड कप के पूरी सीरीज में शुरू से आखिरी तक ले जाना और विजेता बनाना, यही कहानी है 83 की। लेकिन kabir khan की ये जो फिल्म है ये अद्भुत फिल्म है, फैंटाबुलस, ऑसम, जो शब्द कहे जाए वो इस फिल्म के आगे कम है। ये एक ऐसी फिल्म है जो हर भारतवासी को एक बार देखना चाहिए। अगर आप 83 के उस मैच को विटनेस नहीं कर पाए हैं तो ये फिल्म आपको वो मौका दे रही है उस गौरवशाली क्षण को वापस रिविजिट करने का। मैं एट्थ या नाइन्थ में रहा हूंगा उस समय। हम अपट्रॉन का ब्लैक एंड वाइट टीवी होता था हमारे घर पर, और, अ, मोहल्ले भर के बहुत सारे लोग वर्ल्ड कप फाइनल देखने हमारे घर पर, अ, आए हुए थे। पूरा घर भरा हुआ था और उस गौरवशाली क्षण का मैं साक्षी हूं। मैंने उस चीज को देखा है, महसूस किया है। और फिल्म के अंत में जो kapil dev कहते हैं खुद आकर कि इस चीज को बयां नहीं कर सकते, उस खुशी को बयां नहीं कर सकते। और वैसे ही kapil dev जिन्होंने जीता था वो वर्ल्ड कप, उनकी टीम ने, वो उसको बयां नहीं कर सकते। और हम जो भारतवासी थे उस समय, जिन्होंने उस चीज को टीवी पर देखा था या स्टेडियम में देखा था, वो भी वो गौरव का क्षण कभी भी नहीं भूल सकते। वो साथ में लेकर उस खुशी को कि 83 का क्या क्या मैच जीता था, उस गौरवशाली क्षण को हमारे भीतर कहीं आत्मा में हम रखते हैं। और ये मौका, ये फिल्म आपको वो मौका दे रही है कि उस गौरव के क्षण को रिविजिट करें। अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं तो kabir khan 100% सक्सेसफुल होते हैं अपने पूरे इस वेंचर में। जिस तरह से उन्होंने प्रोजेक्ट को डिजाइन किया, जिस तरह उसका स्क्रीन प्ले गढ़ा है, जिस तरह से पूरा एनवायरनमेंट उस समय का उन्होंने बनाया है, जिस तरह का बैकग्राउंड स्कोर है, हर चीज पिक्चर परफेक्ट है। एक्टिंग के लेवल पे मैं बात करूं तो ranveer singh, आपको मेरा सलाम है, आपने जिस तरह से परफॉर्म किया है kapil dev, मतलब हम, हमको लगने लगा था कि kapil dev शायद ranveer singh ही हैं जो kapil dev हैं, और वो आपने हमको पूरी तरह से विश्वास दिला दिया। कमाल का परफॉर्मेंस ranveer singh का और पूरी टीम का ही। मैं तो ये कहूंगा कि kabir khan साहब की ये खासियत है कि वो एक छोटा से छोटा कैरेक्टर, भले वो पासिंग का कैरेक्टर हो, मैं एग्जाम्पल के तौर पे कहूंगा कि फिल्म में एक सीक्वेंस है जहां पर, अ, कुछ, अ, पुलिस वाले और, अ, घर के लोग अपना मैच देख रहे हैं, और ऐसे में वो मोमेंट जब क्रिकेट का वो शुरू होता है और पहला चौका लगता है और पुलिस वालों के साथ साथ वो दंगाई लोग भी तालियां बजाते हैं, और ऐसे में वो घर की औरत जो है वो ताली बजाने के पहले सिर्फ देखती है। एक ही एंट्री, लेकिन killing, killing shot, killing visual. तो ऐसे kabir khan की ये स्पेशलिटी है। तो कुल मिलाकर ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जो हम सब भारतीयों को देखना चाहिए, हमको उसको सराहना चाहिए, क्योंकि हमने अभी तक कई सारे फोटोग्राफ्स देखे, कई सारी चीजें हमने देखी है, हमने मैच के विजुअल देखे, लेकिन बिहाइंड द सीन्स क्या-क्या हुआ, उन आपस में किस तरह का इंस्पिरेशनल, अ, वो रहा, आपस में एक दूसरे की केमिस्ट्री क्या थी, ये फिल्म उस फिल्म उस चीज को और डिटेल में ले जाती है और आपको, अ, मतलब बड़े से बड़ा बनाती है, आपका जो गौरव है उसको महान बनाती है। ये फिल्म अद्भुत फिल्म है, मुझे ये फिल्म बहुत बहुत पसंद आई। ranveer singh और उनके साथ सभी कलाकारों ने, मैं क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, लेकिन सभी ने जिस तरह का परफॉर्म किया है वो रियली अविश्वसनीय है। सभी लोगों को बहुत बहुत सलाम। ये फिल्म मुझे बहुत पसंद आई। मैं इस फिल्म को देता हूं 5 में से 5 स्टार। आप इस फिल्म को देखेंगे एक भारतवासी होने के नाते तो मुझे बेहद खुशी, क्योंकि ये एक ऐसा, ऐसा क्षण है, ऐतिहासिक क्षण है कि जिसे हमको विटनेस करना ही चाहिए। अगर आप उस दौर में थे तब भी इसको रिविजिट करने का मौका आपके पास है, और अगर आप उस समय नहीं थे तो ये क्षण आपको उस क्षण से मिलाने का नायाब मौका है। मैं इस फिल्म को देता हूं 5 में से 5 स्टार।